Welcome back to channel dear student. देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन कोस्ट गार्ड की आने वाली वैकेंसीज़ के बारे में। ये वीडियो उन स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिनको अभी एयरफोर्स के रिजल्ट का इंतज़ार है। जी हाँ, आप लास्ट तक इस वीडियो को देखिएगा, इसमें आपको बहुत सहूलियत मिलेगी। इस वीडियो को देखने के बाद लगेगा कि नहीं, हाँ, कुछ ऐसी चीज़ है जो मैं कर सकता हूँ। क्योंकि बार बार कमेंट आ रहे हैं कि सर एयरफोर्स का रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं पढ़ाई को कंटिन्यू करूं या क्या करूं। बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि पढ़ाई भी छोड़ चुके हैं, तो उनके लिए मैं यहां पर एक अपडेट बताने जा रहा हूं कि इंडियन कोस्ट गार्ड के अंदर आप देखिएगा, आप ये official website join Indian coast guard dot C D A C dot in अपने गूगल में सर्च कर सकते हैं। फ़ोन चलाते हैं तो क्रोम ब्राउज़र में चले जाइएगा और यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको आप डेस्कटॉप साइट पर कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, डेस्कटॉप साइट पे करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। और जब आप इसको नीचे करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं करियर में आप जाएंगे तो नाविक जीडी पर जब क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर रिक्रूटमेंट साइकिल पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको इसके रिक्रूटमेंट के बारे में पता चलेगा। ठीक है, जनरल ड्यूटी में जब आपकी वैकेंसी आती है तो आप देख सकते हैं कि इसमें दो वैकेंसीज आती है। यहाँ पर साफ तौर पर कहा गया है, ध्यान से इस वीडियो को देख लीजिए, समझ लीजिए बात को, आने वाले समय के लिए आपको कैसे तैयार रहना है। देखिए, यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है ना कि यहाँ पर दो बैच आपको दिए जाते हैं, मतलब दो बैच आते हैं नेवी, नेवी इसमें कोस्ट गार्ड में। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या है कि फर्स्ट जो बैच है वो जुलाई, जून या जुलाई में आता है। ठीक है, और सेकंड बैच जो है वो नवंबर या दिसंबर में आता है। तो नवंबर में नहीं आया, दिसंबर में आएगा, यानी कि अभी कुछ दिन बाद ही आपको ये अपडेट देखने को मिलेगा। और थोड़ी सी और बात समझ लीजिएगा, जैसे आप देख सकते हैं कि फर्स्ट बैच जो है, फर्स्ट बैच यहाँ पर आप देखिए, फर्स्ट बैच जुलाई में, पिछले साल कब आया था, जुलाई में आया था। और इसका जो एग्ज़ाम हुआ, स्टेज वन जो एग्ज़ाम हुआ वो मिड सितंबर में हुआ, और अक्टूबर और नवंबर में क्या हुआ, इसका सेकेंड स्टेज हुआ। ठीक है, और उसी प्रकार से अगर बात करें जो दूसरी वैकेंसी आती है, सेकंड जो बैच है उसका जो प्रीवियस ईयर यहाँ पर लिखा हुआ है ना, तो मतलब कि पिछली साल जो है वो दिसंबर में आया हुआ था पिछली साल, तो इस साल भी आएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ भी मेंशन किया गया है। तो अगर ये दिसंबर में आएगा, कुछ दिन बाद आपको अपडेट देखने को मिलेगा, क्योंकि आईसीजी जो है वो अपने नियम के एकदम पक्का रहता है, अब तक कहीं भी इससे कोई गलती नहीं हुई है एयरफोर्स की तरह। ठीक है, तो अब देख लीजिए, अब जब ये दिसंबर में आ जाएगी वैकेंसी कुछ दिन बाद, तो इसका जो एग्जाम होगा फेज़ वन का वो मिड फरवरी में होगा, है ना। मिड मतलब पंद्रह तारीख जो होता है, मिड बीच बोलते हैं, मतलब बीच फरवरी में आपका ये फर्स्ट स्टेज का जो है कि एग्जाम होगा। तो ओवरऑल मेरे कहने का मतलब ये है कि आप अभी एयरफोर्स के रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ आप इस वैकेंसी की भी तैयारी कर सकते हैं। एयरफोर्स से थोड़ा सा लो लेवल होता है, जी हाँ, ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। एयरफोर्स का जो सिलेबस है अगर आप उसको कवर करते हैं तो आप इस वैकेंसी को देख पाएंगे, ठीक है, इसका एग्ज़ाम दे पाएंगे। और जो इसका सेकेंड एग्ज़ाम होता है वो मार्च या अप्रैल के महीने में पिछली साल हुआ, तो इस साल भी उसी समय के अनुसार होगा, ठीक है।
तो ये जो अपडेट है वो आपके लिए मैंने बताया इस वीडियो में कि कोस्ट गार्ड का ये देखिए सेकेंड जो बैच है वो आने वाला है, तो इसके लिए आप खुद को तैयार कीजिए। इसका एग्जाम जो है कि फरवरी में होगा, ठीक है। बाकी कोई भी इससे रिलेटेड डाउट है आपको तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। बाकी इस चैनल से आप जुड़ जाइए, नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी मैं नोटिफिकेशन और ऐसी नोटिस जो भी आएगी आपको मैं देता रहूँगा। डिफेंस से रिलेटेड कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इस चैनल से जरूर जुड़ें। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।